नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका राज्यसभाद टीवी में आपके साथ मैं हूँ अभिलाशा नज़र डालेंगे आज की तमाम बड़ी खबरों पर लेकिन सबसे पहले इस वक्त की हेड्लाइन्स पश्चिम बंगाल में CBI को लेकर विवाद पर संसत के दोनों सदनों में हुआ गती रोध केंद्रिय ग्रिह मंत्री राजनास सिंग ने लोग सभा में दिया बयान राज्य सरकारों से की जाज एजेंसियों के काम में बाधा नहीं डालने की अपील पश्चिम बंगाल के राज रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन की अगुआई में चुनाव आयोक से मिला बीजेपी नेताओं का प्रतिनिधी मंडल कहा बंगाल सरकार के सनरक्षन में प्रदेश में हो रही है अराजक्ता राज्य में शांतिपूर्ण धंग से लोग सभा चुनाव कराने और स्वतंत्रों निश्पक्ष माहौल की मांग टीमसी ने केंद्र पर सीबी आई के दुरुपियों का लगाया आरो चिट फंड घोटाले की जाच में पश्चिम बंगाल के पुलिस अधिकारियों के बाधा डालने को लेकर सुप्रीम कोट पहुँची सीबी आई कोलकाता पुलिस कमिशनर राजीव कुमार पर लगाया सुबूतों को नश्ट करने का आरोप कोट ने जाच एजेंसी से मांगे सुबूत कल होगी मामले की सुनवाई विश्व कैंसर दिवस के मौके पर देश दुनिया में सेमिनार रैलियों और जन जागरुकता अभियानों का किया गया आयोजन उपराश्ट्रपती एमवंकया नाइडू ने डॉक्टरों नीती निर्माताओं और विशेशग्यों से की कैंसर के बारे में जागरुकता पहलाने की अपील प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कैंसर रोगियों के जजबे को किया सलाम और प्रयाग राज में दिव्यक कुम्भ के दूसरे शाहिसनान पर भारी तादाद में उम्रे श्रद्धालू मौनी अमावस्या के मौके पर लगाई आस्था की डुबकी सुरक्षा के पुखता किये गए इंतिजाम और खबरें अब विस्तार से देख लेते हैं पश्चिम बंगाल सरकार और CBI के बीच विवाद को लेकर संसद में विपक्ष के अवरोत के बीच केंद्र ग्रह मंतरी राजनास सिंग ने बयान दिया उन्होंने घटना की सिलसलेवार जानकारी देते हुए कानून लागू करने वाली एजेंसियों के बीच तकराव को दुर्भाग्यपूर्ण करार दिया और बंगाल सरकार से इस मुद्दे पर सम्विधान के मताबिक काम करने की सलाह दी इस बीच मामले में पश्चिम बंगाल के राज़पाल के श्रीनाथ तरपाथी ने अपनी रिपोर्ट केंदर सरकार को भेज दी है वही इस पर बीजेपी और विपक्षी दलों के बीच बयान बाजी जारी है संसत के दोनों सदनों की कारवाही में पश्चिम बंगाल में सीबी आई की कारवाही के घटा करम को लेकर गटिरोध हुआ कई बार अवरोध के चलते दोनों सदनों की कारवाही दिन भर के लिए इस्तगित करनी पड़ी राजी सभा की बैठक शुरू होने के कुछी मिनिट बाद TMC की अगवाई में विपक्षी दलों ने रविवार रात कोलकाता के पुलिस कमिशनर के खिलाफ CBI की कारवाई का विरोध किया विपक्षी दलों ने केंद्र सरकार पर राजनीतिक कारणों से CBI के दुर्पयोग का आरोप लगाया लोग सभा में शूनिकाल के दौरान इस मुद्धे पर जवाब देते हुए केंदरी ग्रहमंत्री राजनाथ सिंग ने कोलकाता के पुलिस आयुक के खिलाफ CBI की कारवाई को उचित थैराया है उन्होंने कहा कि पुलिस आयुक्त शारदा चिटफंड घोटाले मामले में सहयोग नहीं कर रहे थे और कई बार उन्हें भेजे गए समन का जवाब नहीं दिया गया केंदरी ग्रहमंत्री ने CBI अधिकारियों के खिलाफ कोलकाता पुलिस की कारवाई को गयर कानूनी बताया है संबिधान में केंदर सरकार को केंदरी ग्रहमंत्री ने इस मामले में पश्य मंगाल के राज़पाल से बात कर इस मुद्दे पर विश्तरत रिपोर्ट मांगी है वहीं बीजेपी ने कोलकाता में मुक्यमंत्री मम्ता बनर जी के धरने को आसमवैधानिक बताया है बीजेपी का कहना है कि मम्ता बनर जी को व्रष्टचार में शामिल लोगों का समर्थन करने की बज़ाए सी बी आई को जाच करने में सहीयोग देना चाहिए सिर्फ सी बी आई पूच्टाच करने गई है और एक पुलिस कमिश्टर के समर्थन में उसके साथ धरनबर बैटी हुई है जो मम्ता जी दो दो एमपीज की गिरफतारी पर खामोश रहती है वो एक पुलिस कमिश्टर 89 बैच के IPS आफसर की गिरफतारी पर और अविवार को उस समय हिरासत में ले लिया गया जब वे शार्दा चिट फंड मामले की जाज के सिलसिले में कोलकाता पुलिस आयुक्तर राजी कुमार के निवास पर पहुचे थे इसके बाद मुख्यमंतरी मम्ता बनर जी CBI की कारवाई को लेकर धरने पर बैठ गई गोर तलब है कि शार्दा चिट फंड घोटाले में लाखों गरीबों को करोणों रुपए का चूना लगाया गया है TMC के कैनेता इस मामले में आरोपी है और CBI सुप्रिम कोर्ट के निर्देश पर इसकी जाच कर रही है रवेदर शिंग शुराण के साथ बिरो रिपोर्ट राजे समा टीवी तो कोलकाता में चल रहे पश्चिम बंगाल की मुख्यमंतरी मम्ता बैनर जी के धरने को लेकर बीजेपी के प्रतिनिधी मंडल ने सोमवार को चुनावायोग से शिकायत की बीजेपी ने आरोप लगाया के पश्चिम बंगाल सरकार के सनरक्षन में राज्य में अराजक्ता का माहौल है चुनावायोग अराजक्ता की जाच करे बीजेपी ने चुनाव आयोक से पश्चिम बंगाल में स्वतंत्र, निश्पक्ष और भाय मुक्त माहौल में लोक सभा चुनाव कराने की मांग की है इस प्रतिनी धी मंडल में केंद्रिय रक्षा मंतरी निर्मला सीता रमर्ण, केंद्रिय मंतरी मुखतार अरबास नकवी, सेस अहलुवालिया और भाजपानेता कैलाश विजवर्गिय समेथ कई प्रमुखनेता शामिल थे हमने चुनावायोग से मांग की है कि स्वतंत्र निश्पक्ष और भैमुक्त माहौल में पश्चिम बंगाल में लोक सभा के चुनाव हो इसके लिए जो वर्तमान, हालात और प्रस्थितियां हैं उसका चुनावायोग आकलन करे और जो अधिकारी तिर्मूल कांग्रेस के कारकरता की तरह भूमिका निभा रहे हैं तिर्मूल कांग्रेस के हिंसक्त घटनाओं के हिस्सेदार भागीदार बने हुए हैं उनको भी चुनाव के ड्यूटी से मुक्त रखा जाए और साथी साथ जो सेंटरल फोर्सेज हैं उनका डिप्लाइमेंट भैमुक्त और सुतंत्र माहौल में चुनाव के लिए जरूरी ह और इधर EVM मामले को लेकर विपक्षी पार्टियों के नेताओं ने चुनावायोग से आज श्राम मुलाकात की। कॉंग्रेस, NCP, समाजवादी पार्टी समेत कई दलों ने चुनावायोग से मांग की है कि लोकसभा चुनाओं में वीवे पैट से निकलने वाली 50 फीसिदी पर्चियों का मिलान EVM के गिनती से किये जाए। जो पेपर ट्रायल है उस पेपर ट्रायल को किनना चाहिए उसको डिस्ट्राइ नहीं करना चाहिए। मैं सडक एवं यातायत नियमों का हमेशा पालन करूँगा। मैं अपने एवं सडक पर चलने वाले सभी साथियों की सुरक्षा का ध्यान रखूँगा। सडक नियमों का पालन करने की शपत के साथ सोमवार को राजगाट के गांधी दर्शन से सडक सुरक्षा जागरुकता कार रैली की शुरुवात हुई। ये दिल्ली से 7250 किलो मीटर का सफर पूरा कर 24 फरवरी को मयमार पहुँचेगी। विदेश मंत्री सुश्मा स्वराज और परिवहन मंत्री नितिन गटकरी ने रैली को जंडी दिखा कर रवाना किया। रैली का मकसद सडक सुरक्षा के साथ राश्चुपिता महात्मा गांधी के विचार को लोगों के बीच महँचाना है। इसे केवल देश तक सीमित नहीं रखा। वो बंगलादेश और म्यनमार हमारे दो पडोसी देशों तक उसको ले जा रहे हैं और वहां भी वो स्थान चुने हैं जो स्थान धाका में या यांगों में महात्मा गांधी जीक साथ संबंदित थे। लाक एक्सिडेंट होते हैं और देड़ लाक मोहते होती हैं। 2016 में हमने सब प्रयास करने के बाद 4.1% इसमें कमी आई हैं। 2017 में 4.75% कमी आई हैं। सरकारी आंकडों के मुताबिक देश में हर साल पांच लाक सडक हाथ से होते हैं। और सालाना डेड़ लाक लोग अपनी जान गवाते हैं। सडक सुरक्षा को लेकर जाग रुकता से सडक हाथ सों में कमी लाई जा सकती है। अनुदीवान, राज्य सभाटी। का आरोप उन्होंने लगाया। दूसरी तरफ इस मामले में Associated Journals Limited ने दिल्ली हाई कोट की सिंगल बेंच के आदेश को डबल बेंच में चुनौती दी है। Associated Journals Limited की याचिका पर अब 23 फरवरी को सुनवाई होगी। सुनन्दा पुशकर मौत के मामले में कॉंग्रिस नेता शशित हरूर की मुश्किले बढ़ गई है। अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मेजिस्ट्रेट ने मामले को अतिरिक्त सत्र नियाई धीश के अदालत के पास भेज दिया। क्योंकि भारती अदंड सहिता के धारा 306 यानी खुदकुशी के लिए उकसाने के तहट अपराद के मुकदमे की सुनवाई सत्र नियाई धीश द्वारा ही की जाती है। अदालत ने दिल्ली पुलिस को ये भी निर्देश दिया कि मामले से संबंधित सतरकता रिपोर्ट को भी सुरक्षित रखा जाए। रिशिकुमार शुकला ने नए CBI डिरेक्टर के रूप में कारेभार ग्रहन कर लिया है। पुस्टिंग CSP रायपूर के तौर पर हुई वो दमोह, शिवपुरी और मनसौर जिले के SP रहे हैं। और उन्होंने 2009 से 2012 तक मध्यप्रदेश के ADG इंटिलिजिन्स की जिम्मदारी भी सम्हाली है। आई खबरो में यहां लेते हैं छोटा सब्रे फॉरन हाजिर होंगे बने रही है हमारे साथ। आई खबरो में यहां लेते हैं लेते हैं। भानू अथाया अकादमी एवोर्ड अपने नाम करने वाली पहली भारती महिला। सिने उद्योग की इस सफलतम ड्रेस डिजाइनर ने किये हैं करीब 130 फिल्मों के कॉस्ट्यूम तयार। 1956 में फिल्म CID से करियर का आगास किया। और 1982 में रिचर्ड एटनबरो की गांधी के लिए जीता ओसकर। 1991 में फिल्म लेकिन और सन 2002 में लगान के लिए मिला राश्ट्य पुरसकार। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। मिजोरम में हाल में चुनकराय विधायक इन दिनों संसद भवन में संसद्य और विधाय कामकाज का प्रशिक्षन ले रहे हैं। ये प्रशिक्षन संसद्य अध्यन और प्रशिक्षन विभाग यानि BPST की ओर से हो रहा है। इस दौरान इन सद्यस्यों को विधायका की कानून बनाने की शक्तियों से लेकर शासन और प्रशासन में इसकी एहमियत के बारे में प्रशिक्षन दिया गया। मिजोरम के खेल मंत्री ने भी इसे काफी ज्यान बर्धक बताया। यह प्रशेक्षन छे परवरी तक चलेगा. बच्चों में वैग्यानिक सोच, रचनात्मक्ता और श्रोज को बढ़ावा देनी के लिए दिल्ली में दो दिन के Northern India Science Fair की आज से शुरुवात हुई. इसमें 45 स्कूलों के छात्रों ने अपने Science Model का प्रदर्शन किया. दो दिन के Northern India Science Fair की शुरुवात सोंबार को दिल्ली में हुई. इस मौके पर मुख्य अतिथी प्रोफेसर नागेश्वर राव ने छात्रों में तारकिक और वैग्यानिक सोच पैदा करने पर जोर दिया. इसलिए कहते हैं टोटल ब्रेन, टोटल ब्रेन प्रयोग करिए, लेफ्ट हैंड साइड दो ब्रेन नहीं, केवल लेफ्ट और राइट मिला करके ज्यान से सुनिए, इमाजनेशन को उप्योग करिए और अपने वैग्यानिक सोच को आके बढ़ाईए. विज्ञान मेले में उत्तर भारत के 45 स्कूलों के छात्रों ने हिस्सा लिया है, और अपने प्रोजेक्ट के लिए अपने अनुसंधानों का प्रदर्शन किया. छात्रे इसमें व्यक्तिगत और टीम कैटेगरी में हिस्सा ले रहे हैं. इसमें मर्डर केस हुआ था सर, वो उसी के स्कूल से एक बच्चे ने किया था, वो प्रेंट स्रीचर मीटिंग रोकने के लिए. तो सर, ऐसी बहुत सर केसिज हैं, सेक्शुल रिसार्ट भी हो एक गर्ल्स के साथ, तो इस सब को रोकने के लिए मैंने इस टॉयलेट में अपना सिक्यूर्टी सिस्टम यूनीक लगाया है. उस से क्या होगा, वोईस कैच होगी, और स्पेशली मैंने स्कूल के लिए बनाया है, और मैंने देखते देखते ही, पबलिक टॉलेट के लिए भी बनाया है. मैंने एक हेलमेट बनाया है, स्मार्ट हेलमेट, जिसमें मैंने नॉर्मल हेल्प में और दो फीचर एड़ किये हैं, और पहला फीचर उसमें यह है कि जब कभी भी हमारी स्पीड ज़्यादा होगी, तो इस टाइम अलाम करेगा, और जब कभी भी कोई एकसिटन होगा, तो हमारे हेल्ट के साथ साथ हमारे नेक रिजन को भी बचाएगा, और मैं दन्यवाद देना चाहता हूँ इस औरनिजेशन को जिनने हमें एंकेरेज किया है, और हमें ऐसा इसे मोके दिया है नैशनल साइंस सेंटर हर साल नौधर्न इंडिया साइंस फेर का आयोजन करता है, इसका मकसद छात्रों में विज्ञान को बढ़ावा देने के साथ वैज्ञानिक सोच और शोध को आगे लाना है दुनिया भर में चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है, इस दिन का मकसद लोगों को कैंसर जैसी बिमारी की ओर जागरुप करना है इस मौके पर उप्राश्वपती M. Venkaya Naidu ने डॉक्टरों, नीती निर्माताओं और विशेशग्यों से कैंसर के बारे में बातचीत की और उनसे जागरुपता फैलाने की अपील की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने भी कैंसर रोग्यों के जजबे को सलाम किया है बदलती जीवन शैली और खानपान की बदलती आदतों के कारण लाखों लोग हर साल कैंसर का शिकार हो रहे है देश में दिल की बिमारी के बाद आसामाइक मौत की तूसरी बड़ी वजह कैंसर बनता जा रहा है वयस को बुज़ुर्गों के साथ ये पच्चों को अपनी चपेट में ले रहा है तोड़ी कैंसर इस सेकेंड मोस्ट इंपर्टन काज आप डेथ नेक्स तो काडियक कैंसर कई तरह का होता है शरीर के किस अंग में कैंसर फैल रहा है उसके लक्षन भी उसी हिसाब से होते हैं एम्स के मुताबिक 40 फीसदी कैंसर सिर्फ तंबाकू सिगरेट के सेवन से हो रहा है मूव का कैंसर हूंत जबडा दांथ तालू जीप पर होता है डॉक्टरों के मुताबिक सर्जरी कीमो थेरेपी, रेडियो थेरेपी और फोटो डाइनमिक थेरेपी के जर्ये इस पर काफी हद तक नियंतरन पाया जाता है मूव के कैंसर के अलावा, स्टन कैंसर और सर्वाइकल कैंसर भी बड़ी संख्या में बहुता है महिलाओं को शिकार बना रहा है डॉक्टर के मुताबिक स्टन और सर्वाइकल कैंसर के 20 फीसदी मामले हर साल सामने आ रहे है स्टन में गांट, निपल के आकार, स्किन में बदलाओ, स्टन का सक्त होना, बाहु के नीचे गांट, स्टन कैंसर के संकेत हो सकते है वही सर्वाइकल कैंसर के लिए डॉक्टरों की सला है 26 साल की उम्र तक अगर इसका वैक्सिनेशन दे दिया जाए तो इससे बचा जा सकता है इसकी पहचान के लिए महिलाओं को समय समय पे पैप टेस्ट की सिफारिश की जाती है पैंक्रियास कैंसर के इलाज में फिलहाल प्रभावी इलाज संभब नहीं है ये जाधा तर बढ़ती उम्र में होता है कैंसर पेइन का जो पर डे काऊस्ट waits आता है जो मॉफिन टेबलेट्स इसको अम मेंस्टे ऑफ कैंसर पैनेजमेंन्ट बोलते है button पर दे का कौस्स थार्टी रूपीज थार्टी रूपीज मॉर्फिन टेबलेट का कौस्ट पर दे का प्लस उसके साथ अगर मॉर्फिन प्लस परासेटनल या कुछ भी एड्जुन एनर्जेसिक्स देंगे तो मैक्सिमम जो कॉस्ट है वो 100 रुपीज अप्रॉक्सिमेटल आना चाहिए इस नॉट वेरी एक्सपेंसिव बट इस्टिल सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सबसे बड़ी जो डेलीमा है और पूरे वर्ल का है कैंसर पेंट को पेंट और कैंसर को सिनोनिमर समझते और की तरफ को ध्यान ही नहीं देता एम्स के कैंसर डिपार्टमेंट के मताबिक देश में हर साल 15 लाग से जादा कैंसर के मामले दर्ज हो रहे हैं लेकिन ये रफ्तार 2020 तक बढ़कर साढ़ी सत्रह लाग तक पहुचने का अनुमान है कैंसर को लेकर जाग रुकता भी इसका सबसे बड़ा बचाओ है आपको अपनी जीवन शेली खानपान पर भी विशेश ध्यान देना होगा अनुदिवान राज्यसभा टीवी इतर फरिदाबाद में प्रतिवर्ष लगने वाला इंटरनाशनल सूरजकुंड क्राफ्ट मेला एक फरवरी से शुरू हो चुका है 33 इंटरनाशनल सूरजकुंड क्राफ्ट मेला का थीम राज्य महराष्ट्र है इस बार मेले में आने वाले दर्शक मेले में महाराश्ट्र की संस्कृती और वहां के खानपान से अच्छी तरह परिशित हो रहे हैं मेले के फूड कोट में महाराश्ट्र के व्यंजनों का स्वाद यहां आने वाले लोगों की जबान पर चड़ कर बोल रहा है 33 वे इंटरनेशनल सूरचकुंड हस्त शिल्प मेले में देश और विदेशों की संस्कृती और हस्त शिल्प को देखने के साथ शौपिंग का मज़ा भी लिया जा रहा है इस मेले में आने वाले दर्शकों की तादात को ध्यान में रखते हुए रोजाना देशी विदेशी कलाकारो द्वारा प्रस्तुतियां दी जा रही है जिसे दर्शकों का भरपूर प्यार मिल रहा है सूरचकुंड मेला इस बार 17 फरवरी तक चलेगा और बात करते हैं कुम्भ मेले की प्रयाग राज में कुम्भ मेले में मौनी अमावस्या के मौके पर आज दूसरे और सबसे महत्वपूर्ण शाहिसनान पर श्रद्धालूं की भारी तादात जुटी दूसरे शाहिसनान में सुरक्षा के लिए 20,000 से ज़ादा जवानों को तैनात किया गया इंटेग्रेटिड कंट्रोल और कमांड सेंटर के साथ मेला शेत्र और शेहर के विभिन हिसों में 1400 से ज़ादा CCTV कैमरे से हर आने जाने वाले पर पैनी निगाह रखी गई राश्ट्रपती भवन का प्रसिध मुगल गार्डन आम जनता के लिए 6 फरवरी से खुलेगा राश्ट्रपती भवन की इस बगया में धेरो किस्म के गुलाब और ट्यूलिप के अलावा देसी विदेशी फूल मौजूद है बड़ी संख्या में लोग यहां आते हैं एंट्री के लिए लाइने लग जाती है पर इस बार एंट्री की ओनलाइन व्यवस्था होने जा रही है आप घर बैठे इस वक्त का स्लोट ऑनलाइन बुक करा लिजे जब आप वहां पहुंचेंगे इसके लिए आपको राश्ट्रपती सचिवाले.gov.in पर जाकर प्लान यूर विजिट टैब पर क्लिक करना है और इससे आसानी मिलेगी आपको आने में और लुद्फ उठाने में मुगल गारण का तो राज्यसभा टेलिविजिन देश का सबसे तेजी से आगे बढ़ने वाला छठा चैनल बन गया है यूट्यूब पर राज्यसभा टीवी के 20 लाग सब्सक्राइबर बन गये हैं और उसने कई बड़े चैनलों को पीछे छोड़ दिया है लोगप्रियता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि यूट्यूब पेज़ पर पिछले आठ महीने में चैनल के 10 लाग सब्सक्राइबर बने हैं इस लिहाज से रोज 4,000 से जादा दर्शक चैनल से जुड़े हैं अगस्त 2017 में RSTV के यूट्यूब सब्सक्राइबर्स की संख्या 4,25,622 थी पिछले डेड़ सालों में इसमें 470 फीसिदी का इजाफा हुआ है वहें यूट्यूब पर चैनल के व्यूज में 364 फीसिदी का इजाफा हुआ है और ये करीब 30 करोड के करीब पहुँच गया है दर्शकों की संख्या में इस भारी इजाफी की वजए संपाद किया स्वतंत्रता अलग-अलग तरह की प्रसारण सामगरी का चुनाओ है जो इसे दूसरे चैनलों से अलग बनाता है इसके अलावा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कारिक्रमों और ग्राउंड रिपोर्टिंग को बढ़ाया गया है अगस्ट 2017 के बाद से राजसभा टेलिविजन में प्रधान मंत्री के मन की बाद जैसे विभिन कारिक्रमों का लाइफ प्रसारण किया जा रहा है 29 जन्वरी को चात्रों के साथ प्रधान मंत्री की परिक्षा पे चर्चा कारिक्रम को और तालिस घंटे में एक लाग से ज्यादा बार देखा गया राजसभा टीवी कंटेंट और कवरेज को बढ़ाने की राह में है और ये ब्रॉटकास ओडियन्स रिसर्च काउंसिल यानि बाग में शामिल होने की प्रक्रिया में है और इसी के साथ इस बुलेटन में फिलहाल इतना ही आप जुड़े रहेगा राजसभा टीवी के साथ लगातार नमस्कार